Hello students, welcome to my channel civil engineering chapterwise. आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ plumbing service लेक्चर 2। इसमें हम डिस्कस करेंगे पाइप एंड pipe fittings. ये हमारा पार्ट 1, ठीक है। पार्ट 1 में हम क्या डिस्कस करेंगे, इसमें डिफरेंट टाइप्स ऑफ pipes के बारे में हम डिस्कस करेंगे, जैसे कि PVC pipe है, cast iron pipe है, इन सभी के बारे में हम अच्छे से इसमें डिस्कस करेंगे। पार्ट जो सेकंड होगा उसमें हम plumbing symbols, bends, elbows, socket, T, union, इन सब के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। पार्ट जो थर्ड होगा उसमें हम जो पाइप ऑपरेशंस होते हैं, pipe cutting, pipe bending, pipe threading, pipe joining etcetera, इन सभी के बारे में डिस्कस करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो, जो कि है हमारा selection of pipe and pipes. What are pipes? Pipes आप सभी के पता भी होगा pipes क्या होती हैं। ये पानी को एक जगह से दूसरी जगह पे ले जाने के लिए इसका यूज होता है। सर्कुलर सेक्शन होता है इनका, ठीक है। और ये काफ़ी सारे मटेरियल्स की बनी भी होती हैं, जैसे प्लास्टिक पाइप होती है आपकी, steel pipe, concrete pipe, MS pipe, ये सारी आपकी pipes के टाइप्स होते हैं। ये देखिए इसमें काफ़ी सारे pipes के टाइप हैं, steel pipes, cement concrete pipe, RCC pipe, cast iron pipe, wrought iron pipe, asbestos cement type और concrete और lead pipe, PVC pipe, vitrified clay pipe, CPCV pipe, cement lined CI pipe, GI pipe, HDPE pipe, इन सभी pipes के बारे में हम इस चैप्टर में अच्छे से डिस्कस करते हैं। चलिए फर्स्ट हम स्टील पाइप से स्टार्ट करते हैं। ये देखिए स्टील pipes आपने आसपास कहीं काम होता हुआ देखा भी होगा और आपके घर में भी कई बार स्टील पाइप का यूज़ होता है। ये होती हैं स्टील pipes. इनका जो मैन्युफैक्चरिंग होती है वो होती है माइल्ड स्टील जो मटेरियल होता है उसका यूज़ करके बनाया जाता है। इसको एमएस पाइप भी बोलते हैं, माइल्ड स्टील पाइप, ठीक है। Mild steel is the material which is use to manufacturing of steel pipe. Welding and riveting is done for providing water tight joint in the steel pipe. जब दो स्टील pipes को एक दूसरे के साथ जॉइंट किया जाता है तो वहाँ पे हम रिवेटिंग या फिर वेल्डिंग करते हैं ताकि जो जॉइंट हो वाटर टाइट हो, उसमें से बिल्कुल भी लीकेज ना हो, ठीक है। The length of such pipes may be up to 6 metre और मोर। इसकी लेंथ होती है वो 6 मीटर या उससे ज़्यादा हो सकती है। Galvanised steel pipes are more stronger than ordinary one. अगर स्टील पे हम जिंक की कोटिंग करते हैं तो उसको बोलते हैं गैल्वनाइजेशन, ठीक है। अगर वो पाइप होती है तो वो हमारी नॉर्मल स्टील पाइप से थोड़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है, ठीक है। Small thickness of pipes are required जब हमें लार्ज लेंथ और जो पाइप की थिकनेस कम हो रिक्वायरमेंट की, तो वहाँ पे हम इस पाइप को यूज़ करते हैं, क्योंकि इनकी जो आप थिकनेस देख सकते हैं पाइप की बिल्कुल भी थिक नहीं है, बिल्कुल भी मोटी पाइप नहीं है और लेंथ में छः मीटर या उससे ज़्यादा भी हो सकती है, तो हम इसको ईजिली यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, अब देखते हैं इसके फ़ायदे और नुकसान। स्टील पाइप के फ़ायदे क्या हैं? जैसे कि लार्ज लेंथ है, इसकी लेंथ हमारी छः मीटर या उससे ज़्यादा हो सकती है, तो काफ़ी फ़ायदेमंद चीज़ है। रेजिस्टेंट, ये हाई इंटरनल प्रेशर हो उसको ईजिली रजिस्ट कर सकती है। ठीक है, चीप, सस्ती होती है, मार्केट में ईजिली अवेलेबल होती है। ड्यूरेबल, इसकी ड्यूरेबिलिटी काफ़ी अच्छी है, ये काफ़ी लंबे टाइम के लिए चालीस साल या उससे ज़्यादा के टाइम के लिए भी ईजिली यूज़ की जा सकती हैं। फ्लेक्सिबिलिटी, इसकी फ्लेक्सिबिलिटी काफ़ी अच्छी होती है, इनको कर्व्स पे भी ईजिली अप्लाई किया जा सकता है। लाइट इन वेट, इनका वेट भी काफ़ी हल्का होता है, काफ़ी लाइट इन वेट होती है, तो ईजी इसको ट्रांसपोर्ट करने में, इसकी प्लेसिंग करने में काफ़ी ईजी होती है। अब डिसएडवांटेज, इसके नुकसान क्या क्या हैं? हाई मेंटेनेंस कॉस्ट, इसकी मेंटेनेंस कॉस्ट है वो हाई होती है। रस्टिंग, इस पर जंग लग सकता है पाइप पे, फिर उसको चेंज करना पड़ता है। The pipe can not withstand with negative pressure और वैक्यूम। ये पाइप जो होती हैं इन पे नेगेटिव प्रेशर हो या फिर वैक्यूम प्रेशर हो तो उन प्लेसेस पे इनको यूज़ नहीं किया जा सकता। ठीक है, ये हैं इसके डिसएडवांटेजेस। नेक्स्ट हमारी पाइप आती है concrete pipe. Concrete जैसे नाम से पता लग रहा है, concrete की बनी हुई पाइप होती है। This pipe may be precast और कास्ट इन साइट। ये पाइप होती हैं पहले से ही बनी होती हैं या फिर इनको साइट पे भी बनाया जा सकता है, जहाँ पे हमें पाइप को लगाना है वहाँ पर भी इनको बनाया जा सकता है और पहले से भी ये कास्टिंग इनकी हो सकती है। Plain concrete pipe may be used as such places where water does not flow under pressure. जब पानी बिना किसी प्रेशर के फ्लो करता है तो वहाँ पर हम इन पाइप को लगाते हैं। ये जो पाइप आपने देखी भी होंगी, ठीक है, काफ़ी जगह पे रोड पे आसपास गलियों में इनको लगाते हुए देखा भी होगा। These pipes are joined with bell and spigot joint. ये देखिए, ये होता है बेल एंड स्पिगट जॉइंट। ये जो शेप है ये बेल की शेप का होता है और ये जो एंड है ये स्पिगट होता है। इसको एक दूसरे में इंसर्ट करके और ये एक सीरीज़ में कनेक्ट हो जाती हैं। इनको बोलते हैं bell and spigot joint. Plain concrete pipe are used up to 60 centimetre diameter only. ठीक है, 60 सेंटीमीटर का अगर डायमीटर है यानी लगभग दो फीट की इसकी इंटरनल डायमीटर हो तो वहाँ पे हम इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर इससे ज़्यादा का हमारा डायमीटर होता है तो वहाँ पे हमें रेनफोर्समेंट की ज़रूरत पड़ती है।
Concrete pipe. अब इसके फ़ायदे क्या हैं? These pipe do not corrode by the water. In pipe में जंग नहीं लगता, ठीक है, इनकी लाइफ काफ़ी ज़्यादा हो सकती है इसकी वजह से, पिचहत्तर साल और उससे ज़्यादा भी, ठीक है। Surface of these pipe does not affect with time and hence carrying capacity does not reduce. जो इंटरनल सरफेस होता है पाइप का, इस पर जंग नहीं लगता है, वो स्मूथ रहता है और इसकी जो कैरिंग कैपेसिटी होती है वो सेम रहती है, वो चेंज नहीं होती है। अगर इस पर जंग लगता है जैसे स्टील की पाइप में होता है तो वो जंग उसके सरफेस को स्मूथ नहीं रहने देता, तो वहाँ पे जो उसकी, इसकी कैरिंग कैपेसिटी होती है, जितना पानी वो डिस्चार्ज कर सकता है, वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाती है। Their maintenance cost is low. Maintenance cost इसकी काफ़ी कम होती है क्योंकि उसको बार बार मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अब इसके नुकसान क्या है? They are very heavy and difficult to transport. ये ऑब्वियस सी बात है, कंक्रीट की पाइप होगी तो उनमें वेट काफ़ी ज़्यादा होता है और उसको ईजिली ट्रांसपोर्ट नहीं किया जा सकता, काफ़ी ज़्यादा प्रिकॉशन उसमें अपनाने पड़ते हैं। They are difficult to repair. हाँ, रिपेयर करने में इसमें काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्टी होती है। These pipes can not withstand high pressure. High pressure area में इन पाइप को हम यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है। नेक्स्ट हमारी आती है RCC pipe. ये कंक्रीट की पाइप ही होती है, इसमें हम आरसीसी ऐड कर, आरसीसी सॉरी रेनफोर्समेंट, जो माइल्ड स्टील के बार्स होते हैं, माइल्ड स्टील का जो हमारा मैस होता है उसको हम लगा देते हैं। देखिए इस फिगर में देख सकते हैं आप, ये है हमारा स्टील का मैस, इसके ऊपर हम कंक्रीट को प्लेस करते हैं और हमारे इस शेप में ये कंक्रीट आरसीसी की pipes तैयार हो जाती हैं। आरसीसी और reinforced cement concrete pipes have reinforcement consisting of longitudinal steel bars, ring hoops. ये देखिए जो लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में है ये लॉन्गिट्यूडनल बार्स हैं और सर्कुलर में सर्कुलर हुप्स, रिंग हुप्स, ठीक है। These pipes are used for conveyance of water from source to the treatment plant for long conduct. काफ़ी लंबे रास्ते पे जब हमें पानी को एक जगह से दूसरी जगह पे सप्लाई करना है तो वहाँ पे हम इसका यूज करते हैं। They are not used in distribution system of public water supply, ठीक है। They are precast up to 1.5 to 1.8 metre and are made cast in trench और cast in situ for large diameter up to 5 metre, ठीक है। इसमें क्या बताया गया है, अगर हमारी पाइप का डायमीटर 1.5 या 1.8 मीटर तक हो तो हम इसको पहले से ही कास्ट कर सकते हैं, प्रीकास्ट इसको हम कर सकते हैं। अगर इससे ज़्यादा बड़ा होता है 5 मीटर तक का डायमीटर तो हम इसको जहाँ पे हमारा कंस्ट्रक्शन साइट है वहीं पे इसको कास्ट कर दें, कास्ट इन सीटू होता है। The large diameter pipes are joint with collar. इसके ऊपर जब जॉइंट करना होता है तो कॉलर जॉइंट्स हम प्रोवाइड करते हैं। देखिए ये होता है हमारा कॉलर्स। एक पाइप जब दूसरे पाइप के साथ कंबाइन होती है तो इनके ऊपर हम कॉलर को फिक्स कर देते हैं। देखिए इस, इसमें पता लग रहा है एक पाइप ये है, दूसरी तरफ से ये, और इनके ऊपर हमने कॉलर को प्लेस कर दिया और बीच में हमने गास्केट और सीमेंट मोर्टार को अच्छे से डाल दिया है ताकि वाटर टाइट हमारा जॉइंट हो जाए। अब RCC pipes are manufactured by following methods. Pipes having steel bars and mesh reinforcement, pouring concrete by usual method, tamping and curing. ठीक है, जो स्टील का हमारा मैश होगा बार्स का, उसके ऊपर हम concrete को प्लेस कर देंगे और जो हमारा यूजुअल मेथड होते हैं टैम्पिंग और क्यूरिंग, तराई करते हैं उस पर ईजिली उसको हम बना सकते हैं। दूसरा मेथड है pipes having fabricated reinforcement and casted by centrifugal method and place in tank of water. ठीक है, दूसरा हमारा जो फैब्रिकेट हमारा जो डाइज होती हैं उसमें सेंट्रीफ्यूगल मेथड से हम अपनी pipes को बना सकते हैं और बनने के बाद उस पाइप को हम वाटर टैंक में डिप करके डाल रखे रखते हैं ताकि उसकी क्यूरिंग होती रहे, उसकी तराई होती रहे। अब इसके फ़ायदे क्या होते हैं RCC pipe के? Their life is more than 80 year, 80 साल से भी ज़्यादा इसकी लाइफ स्पेन हो सकता है। They can be constructed in factory as well as at site, इनको फैक्ट्रीज में बनाया जा सकता है और साइट पे भी बनाया जा सकता है। They do not require expansion joint because they have least coefficient of thermal expansion. ये गर्मी में काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंड नहीं होती हैं तो इसको बिना हम एक्सपेंशन जॉइंट के भी यूज़ कर सकते हैं। They can not float under water when empty due to their heavy weight. इसमें वेट काफ़ी ज़्यादा हैवी होता है और ये इजीली पानी पे तैरते नहीं हैं। They do not collapse under normal traffic road, normal traffic loads. जो नॉर्मल हमारा ट्रैफिक का लोड होता है, अगर ट्रैफिक रोड के नीचे हम pipes को लगाते हैं तो ये इजीली उसको बियर कर सकते हैं, उसमें ये कोलैप्स नहीं होते, टूटते नहीं हैं। They are not affected by atmospheric action. Atmospheric action जैसे कोरोजन होता है, उस पर हमारे जो RCC के पाइप पे इस, इस कोरोजन का इफेक्ट नहीं होता है। ठीक है, अब इसके नुकसान क्या क्या है? They are very heavy and difficult to transport. हाँ, ये तो ऑब्वियस सी बात है, concrete की पाइप है और इसमें तो रेनफोर्समेंट भी है, तो इसका वेट काफ़ी ज़्यादा हैवी हो जाता है, तो इसको एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में काफ़ी ज़्यादा परेशानी होती है। They are difficult to repair, इस पर रिपेयर करने में काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्टी होती है। They are joining is difficult, इसमें जो जॉइंट होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्ट होते हैं। Due to porosity, cracks and shrinkage they have tendency to leak. अब इसमें कुछ पोर्स होते हैं, क्रैक्स हो जाते हैं, तो वहाँ से हमारा जो पानी है वो लीक होना स्टार्ट हो जाता है। तो ये है हमारे नुकसान कुछ RCC pipes के।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम CI pipe, cast iron pipe. They are made up of cast iron material, are generally used for water supply scheme. Water supply जो स्कीम होती है, यानी कि जो ट्रीटमेंट प्लांट से वाटर को जो रेजिडेंशियल एरिया की तरफ भेजा जाता है, तो वहाँ पे मोस्टली इन pipes का हम यूज़ करते हैं, cast iron pipe, CI pipe. Manufacturing, they are two methods, दो मेथड होते हैं इनको बनाने के। फर्स्ट है sand moulding. In ordinary sand moulding, pipes are cast in two different position. If it is cast vertically, it is called pit cast pipes, and when it is cast in horizontal position, it is called McVane pipe. The latter one is more stronger in tension and in rupture than the former one. ठीक है, ये देखिए फिगर में आप देख सकते हैं, ये है हमारी CI pipe. अब इनकी जो मैन्युफैक्चरिंग है वो कैसे होती है, सैंड मोल्डिंग फर्स्ट मेथड है। इसमें भी दो टाइप से होती हैं, जब हम वर्टिकली इसको कास्ट करते हैं और जब हम इसको हॉरिजॉन्टली कास्ट करते हैं। वर्टिकली कास्ट करते हैं तो उसको बोलते हैं पिट कास्ट मेथड, और सेकंड जो हमारा होता है हॉरिजॉन्टल, इसको बोलते हैं मैकवेन मेथड। ठीक है, इसमें जो मैकवेन मेथड है ये काफ़ी ज़्यादा पाइप को स्ट्रॉन्ग कर देता है और ये इजीली टेंशन में और रप्चर में गिव अप नहीं करती है। ठीक है, नेक्स्ट हमारा आता है सेंट्रीफ्यूगल कास्टिंग। सेंट्रीफ्यूगल कास्टिंग ये सेम है जो हमारा RCC के टाइप का है, इसमें भी सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का हम यूज़ करते हैं। This type of casted pipes are commonly used in India. These are made by either in sand और in metallic moulds. The former one is known as sand spun pipe and latter one is called de-laved pipe. ठीक है, इसमें क्या बताया गया है, इसमें भी जो सेंट्रीफ्यूगल एक्शन होता है दो, दो टाइप्स में होता है, या तो वहाँ पे सैंड का यूज़ करते हैं या फिर हम मेटलिक मोल्ड का यूज़ करते हैं। जब सैंड मोल्ड का यूज़ करते हैं तो उस टाइप की pipes को बोलते हैं सैंड स्पन पाइप ये, और जब हम मेटलिक मोल्ड का यूज़ करते हैं तो उसको बोलते हैं डी लावेड पाइप। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब फ़ायदे और नुकसान। CI pipe के फ़ायदे, strength, cast iron pipes have good strength, they are durable and can use for long time, may be hundred years और मोर। ठीक है, ये काफ़ी ज़्यादा ड्यूरेबल होते हैं, सौ सालों के लिए ये यूज़ किया जा सकते हैं और उससे ज़्यादा भी कई बार यूज़ किए जा सकते हैं। Cost, they are cheaply available in market, ये मार्केट में इजीली अवेलेबल है और काफ़ी सस्ते भी होते हैं।
And they have less maintenance cost. इसकी मेंटेनेंस कॉस्ट भी काफ़ी कम होती है। Easy joining, they can be joined easily and thus making fitting and connection easy. इसमें कनेक्शन जो होता है वो काफ़ी ईजी होता है और काफ़ी ज़्यादा जो फिटिंग्स होती हैं वाटर टाइट भी होती हैं। Corrosion resistant, they are not subjected to corrosion easily. इस पे कोरोजन है, जो जंग है, वो ईजिली नहीं लगता है। Large size, they are available in large size which are provided with cement mortar lining. ठीक है, अगर लार्ज साइज की पाइप है तो सीमेंट मोर्टार की लाइनिंग उसमें प्रोवाइड की जाती है, जिसकी रेशो होती है वन रेशो टू, यानी कि वन उसमें सीमेंट है और टू रेशो होती है सैंड की। अब इसके नुकसान क्या होते हैं? Disadvantages of C I pipe. Tuberculation, tuberculation क्या होता है? The deposition of ferric oxide on the inner surface of pipe is called tuberculation, which decreases pipe capacity with time. जैसे जैसे टाइम बढ़ता रहता है वैसे वैसे उसके अंदर फेरिक ऑक्साइड डिपॉजिट होता रहता है और उसका इंटरनल डायमीटर धीरे धीरे कम होता रहता है, जिससे उसकी वाटर कैरिंग कैपेसिटी है वो कम हो जाती है। इसको बोलते हैं ट्यूबरकुलेशन। ठीक है, heavy and uneconomical. When pipe diameter increases more than 1.2 meter, it become heavy and uneconomical. जब पाइप का डायमीटर 1.2 मीटर से ज़्यादा होता है तो वो काफ़ी ज़्यादा भारी हो जाती है और उसको ईजिली हम खरीद नहीं सकते, वो अनइकोनॉमिकल आ जाती है। ब्रिटल एंड हैंडलिंग प्रॉब्लम, ये काफ़ी ज़्यादा ब्रिटल होती है और उसको हैंडलिंग में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती है ताकि ये ईजिली टूट जाए और हमारा नुकसान हो जाए, तो इसके हैंडलिंग में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है क्योंकि ये ब्रिटल होती है। ब्रिटल होती है जिसपे कुछ भी अनएक्सपेक्टेड अगर लोड पड़ता है और वो ईजिली क्रैक हो सकती है, ईजिली टूट सकती है। नेक्स्ट हमारा आता है wrought iron pipe. जैसे फिगर में देख सकते हैं, ये है हमारा wrought iron pipe, ये भी हमारा एम एस पाइप के टाइप का ही होता है। These are similar to cast iron pipe up to some extent. काफ़ी हद तक ये हमारा CI pipe के जैसा ही होता है। If compared with CI pipe they are more light, easy to cut, threaded and work. अगर CI pipe की बात करें तो ये wrought iron pipe हमारा काफ़ी लाइट होता है, इसमें कटिंग ऑपरेशन काफ़ी ईजी होता है, थ्रेडिंग ऑपरेशन काफ़ी ईजी होता है। ठीक है, they give neat appearance if used for interior work. अगर हम घर के अंदर, बिल्डिंग के अंदर इसका यूज़ करते हैं तो काफ़ी अच्छी ये अपीयरेंस देता है, काफ़ी अच्छी लुक देता है। However they are costly and less durable than cast iron pipe.
बट ये काफ़ी ज़्यादा महंगे होते हैं और CI pipe के मुकाबले ये काफ़ी कम ड्यूरेबल भी होते हैं। ठीक है, they are manufactured by rolling the flat plates of metal to a required diameter and then welding the edges. इसको हम बनाते कैसे हैं, जो फ्लैट प्लेट्स की मेटल होते हैं उनको हम रोल करते हैं अपनी जितनी हमें डायमीटर का पाइप चाहिए होता है, और फिर उनको जो एजिस होते हैं उनको वेल्डिंग कर देते हैं। ये हमारा होता है making of wrought iron pipes. Their diameter is limited up to 50 centimetre. इसकी डायमीटर 50 सेंटीमीटर से ज़्यादा नहीं होती। They are jointed together by coupling और स्क्रूड एंड सॉकेट जॉइंट्स। ये देखिए, दो pipes को स्क्रूज के थ्रू जॉइंट किया गया है। यहाँ पे जॉइंट, ये है जॉइंट हमारा और ये है हमारे स्क्रूज। ठीक है, अब आता है cement lined cast iron pipe. Cement line cast iron pipe same होती है हमारी जो CI pipe है, बट इसमें जो इंटरनल हमारी सरफेस है उस पर एक सीमेंट की लाइनिंग की जाती है। एक एक लेयर हम अप्लाई करते हैं। ये देखिए, ये वाइट कलर में हमने लेयर अप्लाई की है सीमेंट मोर्टार की, इसको बोलते हैं सीमेंट लाइनिंग। ठीक है, to prevent cast iron pipe against corrosion, pipe को कोरोजन से बचने बचाने के लिए, जंग लगने से बचाने के लिए इसमें हम लाइनिंग करते हैं। ठीक है, they are lined with one is to three cement mortar centrifugally inside the pipe. इसमें हम सीमेंट मोर्टार की लाइनिंग ऐड करते हैं जिसकी रेशियो होती है वन इज टू थ्री की। Thickness of cement mortar coating is 2.5 to 6 metre. जो लेयर हमारी सीमेंट मोर्टार की हम इसमें यूज़ करते हैं उसकी थिकनेस होती है 2.5 to 6 metre depending upon the size of pipe. After the applying of lining the pipe is cured. अगर इसके अंदर सीमेंट मोर्टार की लाइनिंग अप्लाई करने के बाद उसको अच्छे से क्योर किया जाता है, अच्छे से उसकी तराई की जाती है। The cement line cast iron pipes have very small coefficient of friction than unlined CI pipes and lining is not injured by cutting and drilling the pipes. इसमें क्या बताया है, जो कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है हमारा ये CI pipe के मुकाबले जब हम अंदर से लाइनिंग कर देते हैं। और ये जो लाइनिंग है हमारी अंदर की लेयर है सीमेंट मोर्टार की, ये डैमेज नहीं होती है जब हम उस पर कटिंग करते हैं या फिर ड्रिलिंग करते हैं पाइप में।
अब आती है हमारी pipe asbestos cement pipe. Asbestos क्या होता है? ये एक टाइप का फाइबर होता है। ये देखिए, ये फिगर में शो किया गया है, ये फाइबर होता है। इसको सीमेंट के साथ अंडर हाई प्रेशर अच्छे से ब्लेंड किया जाता है, अच्छे से मिक्सअप किया जाता है और उस सीमेंट को हम यूज़ करते हैं पाइप के कंस्ट्रक्शन में, तो उसको बोलते हैं asbestos cement pipe. A homogeneous structure composed of asbestos fibre and cement combined under pressure in which a strong bond is created between the two is called asbestos cement pipe. These pipes are generally available in size from 0.1 meter to 0.9 meter in diameter. इसका डायमीटर काफ़ी कम रहता है, 0.1 मीटर टू 0.9 मीटर, ठीक है। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये है pipes हमारी asbestos cement pipes की, ठीक है। ज़्यादा इसका डायमीटर नहीं होता है, ज़्यादा डायमीटर के लिए इसमें रेनफोर्समेंट की ज़रूरत पड़ेगी। चलिए अब देखते हैं फ़ायदे एस्बेस्टोस पाइप के। Easy to transport, these pipes are easy transport because of light in weight. इनका वेट काफ़ी हल्का होता है तो ट्रांसपोर्टेशन में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आती है। Corrosion resistant, these pipes are corrosion resistant, इन पे जंग नहीं लगता है, फ्लेक्सिबल होती हैं, ठीक है। ये 12 डिग्री तक डिफ्लेक्ट भी हो सकती हैं। Labour cost, its labour cost is low as it do not require skill labour. इसको लगाने के लिए स्किल लेबर की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक, तो वो कॉस्ट भी इसमें कम होती है। अब इसके नुकसान क्या-क्या होते हैं ये देखिए, ये है इसके नुकसान। फर्स्ट है these pipes are not very much durable, ये काफ़ी कम ड्यूरेबल है। Market value of these pipes are high, market में काफ़ी हाई प्राइस पे मिलती हैं। These pipe have low strength, they are soft and brittle, इनकी स्ट्रेंथ काफ़ी कम होती है, ये काफ़ी सॉफ्ट होते हैं और ब्रिटल भी होते हैं। They can be easily damage during transportation, अगर इसको ट्रांसपोर्ट करते हैं एक जगह से दूसरी जगह तो ये इजीली डैमेज हो सकती हैं। They can be used as small size distribution of pipe, इसको हम लार्ज साइज जब पाइप का ज़रूरत होती है तो वहाँ पे इसको हम यूज़ नहीं कर सकते, जब स्मॉल साइज़ की पाइप की ज़रूरत होगी तो वहीं पे हम इसको यूज़ करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट हमारा आता है copper and lead pipe. Copper pipe जैसे फिगर में आप देख सकते हैं, ये होती है हमारी copper pipe और ये हमारी होती है lead pipe. डिफरेंस इसमें यही होता है, लेड आपको देखने से आप ग्लास पाइप मत सोचना इसको, बट ये एक टाइप की lead pipe देखने में जैसे स्टील पाइप होती है वैसे ही दिखाई देती है ये। A dull silver grey colour that is easily scratched with a coin.
Use a magnet, strong magnet will not cling to the lead pipe. ये देखने में लोहे की पाइप जैसा ही दिखाई देता है, बट इसमें जो मैग्नेट है वो अटैच नहीं होता है, तो इसको बोलते हैं lead pipe. और दूसरा हमारा आता है कॉपर पाइप। ये आपने देखा भी होगा कई जगह पे। इनका मेन जो यूज होता है वो होता है हॉट वाटर सप्लाई के लिए, ठीक है, और कोल्ड वाटर सप्लाई के लिए, एसी डक्ट के लिए भी इसमें कॉपर को ही यूज़ करते हैं, ठीक है। इनमें फ़ायदा क्या होता है, ये एसिड रेजिस्टेंट होते हैं, ठीक है, जल्दी से इस पर जंग नहीं लगता है। Lead pipes are not used in India, India में इसको यूज़ नहीं करते क्योंकि ये काफ़ी पॉइजनस होता है लेड, ठीक है। बाहर इनको प्रॉपर प्रिकॉशन के थ्रू हम इसको यूज़ कर लेते हैं। ये इनमें फ्लेक्सिबिलिटी काफ़ी अच्छी होती है दोनों पाइपों में, कॉपर पाइप में भी और lead pipe में भी, ठीक है। नेक्स्ट पाइप आता है PVC pipe. PVC pipe आप सबने अपने घरों में भी लगाया होगा, तो वे सारी PVC pipe ही होती हैं। These pipes are belong to plastic pipes and manufacturing from polyvinyl chloride. PVC की फुल फॉर्म आती है पॉलीविनाइल क्लोराइड। ये देखो PVC pipes ऐसी होती हैं आपकी। फ़ायदे PVC pipe की क्या होते हैं, बहुत सारे फ़ायदे होते हैं इसके। तो this pipe can withstand pressure up to 10 kilogram per centimetre square, ठीक है। ये जो प्रेशर होता है पाइप पे इतना 10 किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर को भी सहन कर सकता है। They are light in weight and hence transportation become very easy, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा हल्के होते हैं, आप इसको ईजीली उठा सकते हैं, तो इसके ट्रांसपोर्टेशन काफ़ी ईजी होता है। These are generally used for minor work as in house connections. House connections में इसको हम ज़्यादातर यूज़ करते हैं। They are corrosion, salt and alkaline resistant, ठीक है, इन पे जो हार्मफुल साल्ट्स वगैरह होते हैं, एल्कलाइन होते हैं, जो एसिडिक नेचर के वाटर या लिक्विड्स होते हैं, उनका इस पर कोई भी असर नहीं होता, इस पर कोई भी जंग नहीं लगता, ठीक है। अब इसके नुकसान क्या है, special care is taken to protect these pipe from concentrated loads. हाँ, लोड्स पे ये पाइप टूट सकती हैं, बेंड हो सकती हैं, क्रैक हो सकती हैं, तो वहाँ पे इनका अच्छे से ध्यान रखा जाता है। The coefficient of expansion is high, coefficient of expansion काफ़ी हाई होता है, जैसे टेम्परेचर इसका बढ़ जाता है तो ये पाइप डैमेज हो सकती है। They are less resistant to heat, वही है जो हीट पे काफ़ी ज़्यादा रजिस्ट नहीं कर पाता है और डैमेज हो सकता है। ये थे इसके डिसएडवांटेजेस।
नेक्स्ट हमारा आता है Vitrified clay pipes. Vitrified clay pipes जैसा कि आप फिगर में देख रहे हैं, ये मिट्टी की pipes होती हैं और इनका जॉइंट भी बेल एंड स्पिगट टाइप का ही होता है। ठीक है, These pipes are not commonly used for carrying water under pressure. इसको हम वाटर सप्लाई के लिए यूज़ नहीं करते। They are used commonly for carrying sewage and drain water. जो सीवेज, जो गंदा पानी होता है और ड्रेन्स होता है जो, ठीक है, वहाँ पे हम इसको यूज़ करते हैं। They are manufactured in length of twenty, sorry, sixty centimetre to one twenty centimetre. ठीक है, इसको हम साठ सेंटीमीटर से एक सौ बीस सेंटीमीटर की लेंथ में बनाते हैं, ज़्यादा लंबा इसको हम नहीं बनाते हैं। These pipes provided smooth surface and free from corrosion. इसका जो सरफेस होता है काफ़ी अच्छा होता है, काफ़ी स्मूथ होता है और उस पर कोरोजन भी नहीं लगता है। इसका यूज़ हम करते हैं जो सीवेज और ड्रेन्स में। अब आती है GI pipes. ये देखिए फिगर में GI pipes, ये है GI pipe, आपने इनको ज़रूर देखा भी होगा। The iron pipes which are galvanized with zinc coating is called galvanized pipe. जबकि जिंक की कोटिंग हम स्टील पे प्रोवाइड करते हैं तो उसको बोलते हैं गैल्वनाइजेशन और उस मटेरियल को बोलते हैं गैल्वनाइज्ड pipes. ठीक है, the diameter of the pipe varies from six M M to seventy five M M. Six M M to seventy five M M इसका डायमीटर हो सकता है। द लेंथ इसका हो सकता है one point two metre to two point five metre. Generally screwed and socket joints are provided for making connection between these types. Screw and socket joints इसमें प्रोवाइड किए जाते हैं, ठीक है, इसको कनेक्ट करने के लिए। अब फ़ायदे क्या है GI pipe के? These are highly suitable for water piping fittings inside house and building. जो आपके घरों में या आपके बिल्डिंग में जो pipe fittings होती हैं तो मोस्टली हम GI pipes का यूज़ करते हैं, बट now हम पीवीसी या CPCV pipes का यूज़ करते हैं। ठीक है, अब आता है next, they are widely used in service connection. Same है, सर्विस जो हमारी वाटर की होती है तो उसमें कनेक्शन हमारे मोस्टली GI pipe के होते हैं। They are easily available in market. These are light in weight and easy to transport. Weight में हल्के होते हैं तो ट्रांसपोर्टेशन में भी कोई दिक्कत नहीं होती। They are joined with simple screw and socket joint. ठीक है, due to zinc coating it is corrosion resistant. Zinc की कोटिंग से इस पर कोरोजन भी नहीं लगता है। अब नुकसान क्या है इसके? नुकसान है repairing work is very difficult and maintenance cost is high. ठीक है, रिपेयरिंग का जो कॉस्ट होती है वो काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्ट होती है और मेंटेनेंस कॉस्ट इसकी हाई हो जाती है।
नेक्स्ट हमारी आती है H D P V pipes. H D P V का मतलब है हाई डेंसिटी पॉलीथाइलिन पाइप, ठीक है। ये एक टाइप की पाइप होती है, ये काफ़ी ज़्यादा हार्ड होती है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती है, ठीक है। इससे प्लास्टिक बोतल वगैरह ये बनाई जाती हैं। अब इसकी डेंसिटी की रेंज भी दी है point nine three to point nine seven gram per centimetre square और नाइन सेवेंटी किलोग्राम पर क्यूबिक मीटर। ये देखिए, ये है हमारी H D P V pipe. It is extremely stronger and very tough and durable. काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती हैं, काफ़ी टफ होती हैं और काफ़ी अच्छी ड्यूरेबल भी होती हैं। फ़ायदे और नुकसान। फ़ायदे क्या होते हैं? कोरोजन रेजिस्टेंट होती हैं, लीक प्रूफ होते हैं, excellent water hammer characteristics, water hammer होते हैं तो उसमें भी काफ़ी अच्छा ये परफॉर्म करती हैं। Low repair and maintenance cost, high resistant to acid and salts, ठीक है। रिपेयर की कोई ज़्यादा कॉस्ट नहीं आती, मेंटेनेंस की कॉस्ट नहीं आती और एसिड और सॉल्ट्स को ये रजिस्ट करती हैं। और नुकसान क्या है? रिपेयरिंग वर्क इज डिफ़िकल्ट और not use for small work, छोटे कामों के लिए इसका हम यूज़ नहीं करते हैं। ये थे इसके नुकसान। अब आती है हमारी pipe C P V, C P V C. C P V C, P V C जो हमारी पाइप थी उसको ही हमने क्लोरिनेटेड कर दिया है, तो हमारा जो पाइप बन गया वो हो गया हमारा सी पी वी सी, ठीक है। Chlorinated polyvinyl chloride is thermoplastic produced by chlorinated of polyvinyl chloride, जैसा कि इसमें बताया भी है। वैसे ही क्लोरिनेटेड पॉलीविनाइल क्लोराइड, पीवीसी को जब क्लोरीन के साथ हम ट्रीट करते हैं तो वो बन जाता है हमारा सी पी वी सी, ठीक है। ये देखिए फिगर में आप देख सकते हैं, ये है हमारी सी पी वी सी pipes. अब फ़ायदे सेम है हमारे जो पीवीसी पाइप है, ये उसका एडवांस फॉर्म है, तो कुछ अपडेटेड ही होगा इसमें। Corrosion resistant as you know, जैसा आप जानते हैं ये कोरोजन रेजिस्टेंट है। Low repair and maintenance cost, ठीक है, काफ़ी इसमें जो कॉस्ट लगती है मेंटेनेंस की और रिपेयर की काफ़ी कम होती है। Hot and cold water supply के लिए इसको यूज़ कर सकते हैं। It is use for industrial liquid because it is resistant to chemical, ठीक है। केमिकल को जो इंडस्ट्री में केमिकल का हम यूज़ करते हैं तो वहाँ पर भी हम इन pipes का यूज़ कर लेते हैं क्योंकि ये उन केमिकल के साथ ईजीली रिएक्ट नहीं करता। इट इज़ नॉन टॉक्सिक, ये कोई भी टॉक्सिक सब्सटेंस रिलीज नहीं करती है। It provide greater strength and flexibility, इसकी स्ट्रेंथ काफ़ी अच्छी है और काफ़ी अच्छी फ्लेक्सिबिलिटी भी है। तो ये थी हमारी सी पी वी सी pipe.
उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी। मेरी आने वाली वीडियो सारी इसी प्रकार की होंगी, इन काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होंगी। आप वीडियो को देखिए, उसको अच्छे से सब्सक्राइब करिए और कमेंट करके मुझे बताएं आपको वीडियो कैसी लगी। Thank you for watching, have a good day.